Hi friends, welcome back. तो फ्रेंड्स अभी का वीडियो है खतरनाक prime minister Imran Khan roast, Pakistan funny roast. खतरनाक, अरे बाप रे। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब के बटन और बेल आइकन को क्लिक कर लो ताकि आपको हमारे सारे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे हम अपलोड करें।
अगर आपको वीडियो पसंद आता प्लीज लाइक एंड शेयर। चलिए शुरू करते हैं।
खतरनाक है भाई, मिस करेंगे हम अगर चले गए।
बस यही हालत है आजकल इमरान खान की भी। बंदा जहां भी जाता है अपने स्वागत के लिए खुद ही मालाएं लेकर जाता है, क्योंकि दूसरा तो कोई इसका स्वागत करने से रहा। अब आप सोच रहे होंगे क्यों? क्योंकि भाई इमरान खान सत्ता में आया तब्दीली का ये नारा देकर कि अब आएगा इमरान, बनेगा नया पाकिस्तान। लेकिन हकीकत
इसका तर्जुमा है कि अब आएगा इमरान, मारेगा गरीबों।
और अब तो ये बंदा इतना ज्यादा पगला चुका है कि अपने आप को सबसे ज्यादा खतरनाक बंदा ही घोषित कर चुका है।
अगर मैं गवर्नमेंट से बाहर निकल गया मैं आपके लिए ज्यादा खतरनाक हूँ।
क्यों? गवर्नमेंट से बाहर होने के बाद सिर पर मिसाइल लेकर घूमेगा। और भाई तुझे बताने की जरूरत ही नहीं, पाकिस्तानी आवाम भी अब अच्छे से जान चुकी है कि जो बंदा सत्ता में रहते हुए खतरनाक हो वो सत्ता में ना होने के बाद कितना खतरनाक होगा।
तो इमरान खान के लिए क्या बोलोगे?
गजब बेइज्जती है।
और जो बंदे कटोरा खान को अपने मुल्क की इस हालत के बावजूद अब भी पसंद करते हैं।
लेकिन मैं तो दिल में रखा हुआ है इमरान खान को अपने।
यही हिसाब है कटोरा खान का। कर्जे के बोझ तले जमीन में धसे हुए हैं, महंगाई ने मार रखी है, मुल्क पूरा गिरवी रखा है, लेकिन बकचोदी।
आज जो सबसे सस्ता मुल्क दुनिया में वो आपका पाकिस्तान है।
हाँ, इतना सस्ता कि लोग हवाई जहाज से हगने जा रहे, पानी की जगह बिलायती शैंपेन पी रहे, खाना खाने जा रहे 5 स्टार होटल में। अब आप सोच रहे होंगे कि ये पाकिस्तान अचानक से इतना सस्ता कैसे हो गया? अब पाकिस्तान में महंगाई भाई पाकिस्तान में कुछ सस्ता हो ना हो, लेकिन सबसे सस्ता हुआ है इसका नशा।
खत्म।
जिस दिन ये सस्ते नशे करना छोड़ देगा उस दिन मुल्क की हालत खुद ही सुधरनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि भाई अभी तो सच्चाई यही है।
अल्लाह के वास्ते हुकूमत छोड़ दे यार।
नया पाकिस्तान इससे बेहतर तो हमारा पुराना पाकिस्तान था।
बहुत महंगाई है बेटा।
पाकिस्तान के इसने बेड़ा गर्क कर दिया।
सब्जी महंगा, आटा महंगा, चावल महंगा, दाल महंगा, हर चीज तो महंगा ही है।
अब जब सब कुछ इतना महंगा ही है तो पाकिस्तान में सस्ता क्या है? तो भाई इसका जवाब भी इन्हीं लोगों से जानते हैं।
नए पाकिस्तान में कौन सी चीज सस्ती हुई है? अगर सस्ती हुई है ना तो आदमी की मौत हुई है।
लेकिन इस सब के बाद भी कटोरा खान की बकचोदी खत्म नहीं होती।
इसके अंदर हम कर्जे दे रहे हैं नौजवानों को।
मतलब जो बंदा अब तक दूसरे देशों से कर्जा मांगता फिर रहा था, आज वो बंदा भी बात कर रहा है कर्जा देने की।
मस्त जोक मारा।
भाई जहां अन्य देशों में नेता बात करते हैं नौजवानों को रोजगार देने की, वहीं यहाँ तो ही अलग है।
बच्चों को कर्जा सिखाना है तो कैसे लेना
यहाँ नेता बात करते हैं कर्जा देने की। मतलब कटोरा खान चाहता क्या है, इसकी तरह पूरी आवाम भी कर्जे तले दब जाए। और भाई कर्जा जितनी तो पूरे पाकिस्तान की महीने भर की इनकम नहीं होगी, उससे कहीं ज्यादा रुपया तो बंदों को कर्जा चुकाने में देना पड़ता है।
पिछले एक साल में हर महीने हमें 2 अरब डॉलर का कर्जा लेना पड़ रहा है।
अब भाई पाकिस्तान की इस हालत के बावजूद ये कर्जा चुकाते कैसे हैं? तो भाई सिंपल है, कटोरा खान को एक कर्जा चुकाने के लिए दूसरा कर्जा लेना पड़ता है।
कर्जा लेके?
हम जो कर्जों के ऊपर हम सूद दे रहे हैं, उस सूद को देने के लिए हमें कर्जे लेने पड़ते हैं।
और भाई ऐसा भी नहीं है कि ये बंदा सत्ता में आने के बाद ही भीख मांगना सीखा हो, बंदा बहुत ही पुराना भिखारी है। जब ये सत्ता में नहीं था तब भी ये दूसरे देशों से चंदा बटोरने जाता था, जिसका खुलासा खुद कटोरा खान ने किया है।
नुसरत फतेह अली खान, तो मैं अपने साथ उनको फंड रेजिंग के लिए इंग्लैंड भी दौरों पे ले जाता था।
बंदा इतने बड़े लेजेंड नुसरत फतेह अली खान को विदेश भी इसलिए ले जाता था ताकि फंड इकट्ठा कर सके, ना कि उनकी सिंगिंग की वजह से।
फंड रेजिंग करनी।
आखिर कोई बंदा इतना मतलबी कैसे हो सकता है? लेकिन ये इकलौता किस्सा नहीं है। अगर इमरान खान का इतिहास कुरेदा जाए तो ऐसे और भी कई किस्से हैं जिनका सहारा लेकर कटोरा खान अक्सर अपनी आवाम को बनाता रहता है।
मैं जब स्कूल में था तो तब पाकिस्तान एशिया में सबसे तेजी से मुल्क वो आगे बढ़ रहा था।
भाई इसके हिसाब से
जब मैंने जोड़ा, घटाया, गुणाकार किया और उसके बाद जब भागाकार किया।
तो रिजल्ट निकल कर आया कि इसकी स्कूलिंग के टाइम साल रहा होगा 1965-1970 के आसपास, जिस समय की ये बात कर रहा है कि मुल्क बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा था। और हकीकत,
दुनिया जानती है कि बंटवारे के वक्त हम लोगों ने आप लोगों को 65 करोड़ रुपए दिए थे, तब जाकर आपके सर पर तरपाल आई थी।
गदर
और ये बंदा यही नहीं रुका, अभी और सुनो।
हमें अभी भी याद है कि हमारे स्कूलों के अंदर मलेशिया से शहजादे आया पढ़ते थे।
अच्छा।
शहजादे
मिडल ईस्ट से सारे लोग हमारी यूनिवर्सिटीज में पढ़ते थे, हमारी डिग्री सारी दुनिया में मानी जाती थी।
भाई इस बंदे को मैं क्या बोलूं, सही नहीं जाती। एक तरफ बंदा बात कर रहा है कि पाकिस्तान इतनी तेजी से आगे बढ़ रहा था कि मलेशिया और मिडिल ईस्ट के शहजादे पाकिस्तान पढ़ने आते थे, पाकिस्तानी डिग्री दुनिया में मानी जाती थी, और दूसरी तरफ यही झोपड़ी वाला खुद अपना देश छोड़कर लंदन पढ़ाई करने गया था।
डिग्री। ओ अब बताओ
अब भाई जब पाकिस्तानी डिग्री की इतनी वैल्यू ही थी तो लंदन के चरस फूकने गया था।
तो फिर गया क्यों?
भाई लंदन में लिए हुए उच्च कोटि के चरस का ही असर है जो कटोरा खान का दिमागी संतुलन बिगड़ गया।
हाँ
कभी ये रुपए की जगह लोगों को एक्सपोर्ट करता है
हमें जब गवर्नमेंट मिली थी तो 24 अरब 22 करोड़ लोगों की एक्सपोर्ट थी।
हैं
तो कभी एक साल में 12 मौसम बोलता है।
लोगों को भी एक्सपोर्ट करते हैं।
ये अल्लाह ने पाकिस्तान में 12 मौसम दिए हैं।
भाई ये बंदा साल की जगह एक महीने में भी 12 मौसम बोल दे तो भी कम है, क्योंकि ये तो वैसे भी अपने अलग ही मौसम में रहता है।
12 मौसम।
अब भाई कटोरा खान से कोई पूछे कि पाकिस्तान में इतना कुछ होने के बावजूद भी पाकिस्तान ने क्या इजाद किया है,
सलीम गुटका, इसके अलावा हमने क्या ईजाद किया है।
अब इमरान खान कहेगा,
हमारे मुल्क की ये बड़ी बदकिस्मती है।
अरे भाई तू बस कर, और नहीं झेल सकता तुझको। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।
ये क्या तो फ्रेंड्स कमाल की यार वीडियो थी, कई चीजें तो मुझे पता ही नहीं थी कि अच्छा पहले भी फंड रेजिंग करते थे, तो पहले भी जा जा के जो है पैसे इकट्ठा करते थे, अब कोई ना कोई रीजन के लिए फंड रेजिंग ही करते होंगे। तो वो देख के मेरे को काफी हैरानी हुई थी कि पहले से प्रैक्टिस थी जैसे ये रोस्टिंग में कर रहे थे। पर मेरे को वो जो डायलॉग बोला कि हम लोगों को एक्सपोर्ट करते हैं, वो मुझे बड़ा अजीब लगा। लोगों की भी एक्सपोर्ट होता है, what does he mean, मतलब क्या था उनका
नहीं, मेरे ख्याल से लोगों का टोटल जितना भी काम करते हैं उसका एक्सपोर्ट।
पता नहीं। वो तो बोले लोगों को एक्सपोर्ट करते हैं, चीजें एक्सपोर्ट होती है, लोग एक्सपोर्ट का मतलब उनका मतलब ये तो नहीं कि हमारे वहां से लोग कहीं जो है दूसरी कंट्रीज में जाके नौकरियां करते हैं।
नहीं, नहीं, उनका मतलब था कि लोग जो काम करते हैं उससे पैसा हो जाता है, वो एक्सपोर्ट, ऐसा कुछ होगा।
ये तो कोई अजीब ही स्टेटमेंट बड़ा अजीब था, मैं तो जो वर्डिंग्स यूज किया वो बड़े अजीब थे, तो वो तो मैं सुन के भी बड़ी हैरान हुई हूँ। और दूसरा मुझे वो सुन के बड़ा हैरानी हुई कि हम अपने जो यंगस्टर्स हैं, स्टूडेंट्स, उनको भी लोन दे रहे हैं। तो मैं वो सोच रही थी कि पहले तो मतलब रोस्टिंग में तो उस टाइम मेरे को लगा कि यार तुम कंट्री भी लोन लेती है, अब अपने यंगस्टर्स को भी, अपने जो आगे फ्यूचर में आने वाले उनको अभी से लोन की आदत दिला के उनको भी वैसे ही बना रहे हो।
नहीं, मतलब
नहीं, पर फिर मैं बताती हूँ, फिर मुझे समझ में आया कि कई होते हैं ना कि माँ बाप के पास पैसा नहीं होता पढ़ाई के लिए, जैसे यहाँ यूएस में भी होता है कि आपको लोन मिलेगा, स्टूडेंट लोन मिल जाता है कि आप ये लोन से अपनी एजुकेशन पूरी कर लो, उसके बाद जब नौकरी लगेगी तो वो लोन तो वापस कर देना।
स्टार्टअप्स के लिए या स्टार्टअप करना है आपको, एजुकेशन लोन, बिल्कुल
पर क्या करे, कंट्री का वो जो नजरिया अब लोगों के सामने आ रहा है, क्योंकि इतना लोन लेते हैं कि वो सोचने की जगह अपने आप दिमाग गया कि यार ये तो अपने अपने यंग जनरेशन को भी लोन लेना सिखा रहे हैं, पहले से ट्रेनिंग दे रहे हैं कि लोन कैसे लेते हैं। तो उस टाइप से मैं सोच रही थी, मैंने कहा देखो दिमाग कहाँ गया सोचने में हमारा भी, पर था मजेदार।
राइट। मतलब जो भी है उन्होंने लोन तो लेना ही है कंट्री चलाने के लिए, तो कंट्री चला रहे हैं, लोन से चला रहे हैं। सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि अगर कंट्री में एफिशिएंटली काम हो तो ही वापस कर पाएंगे। देखिए, अगर आप पहले ही कहना उनका ये है कि जब मैं आया था ऑलरेडी हालत ख़राब थी, अब उसके बाद उसे ठीक करने के लिए जैसे और लोग लोन ले रहे थे वो भी लोन ले रहे हैं, मगर लोगों ने इतना प्रोड्यूस नहीं किया या प्रोडक्टिव नहीं आया, ये नहीं हुआ, जो भी मतलब प्रॉब्लम्स हैं। तो अब देखेंगे क्या होता है कि नए गवर्नमेंट आते नो कॉन्फिडेंस मोशन को कैंसिल कर दिया, तो मतलब काफ़ी कॉम्प्लेक्सिटी वहाँ चल रही है। तो पता चल जाएगा कुछ समय में री इलेक्शन होते हैं कि सुप्रीम कोर्ट उनका क्या बोलते हैं। मगर अच्छा वीडियो था, इसमें ये डिफ़िकल्टी तो है ही। देखिए, कोई भी लीडर बनता है उसके लिए डिफ़िकल्टी है और वो डिफ़िकल्टी यहाँ नज़र आ रही है। ऑफकोर्स अगर आप उस कंट्री में है जहाँ ऑलरेडी बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं, देखिए फंडामेंटली आपको बहुत चीज़ें ठीक होनी पड़ेंगी तभी आप प्रोग्रेस कर पाएंगे। उसमें से एक ऑब्वियसली एजुकेशन है, तो एजुकेशन की है, और एम्प्लॉयमेंट और भी इम्पोर्टेंट है। तो वो एम्प्लॉयमेंट कहाँ से आती है?
End of the day education से, अगर आप एजुकेटेड है तभी एम्प्लॉयमेंट है जो, तो मतलब काफी कॉम्प्लेक्सिटीज उनकी कंट्री में, तो वही दिखा रहे हैं, मगर रोस्टिंग is nice.
मैं तो सोचूं श्रीलंका जैसा हाल ना हो जाए इनका, जैसे जैसे कर हो रहा है।
हाँ, दुख की बात है, अगर आपके नेबर्स का बुरा हाल हो रहा है तो अल्टीमेटली दूसरी फॉरेन पावर्स कंट्रोल ना कर दें तो प्रॉब्लम तो रहती ही है।
चलो, पर रोस्टिंग अच्छी की थी। तो चलो चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। Till then take care and bye bye.
तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो मैं लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।